पीकी नहीं होंगी रक्षा बंधन की खुश्याँ डाग घरों में राखी भेजने के विशेश इंतिजाम वाटरप्रूफ लिफाफों में भेज सकेंगे राखी तीन अगस्त को है रक्षा बंधन का तोहार रक्षबंदर का तोहार आने में कुछ ही दिन बाकी रहे गए हैं लोगडॉन के बाद अनलोकी प्रक्रिया शुरू हो गई है लेकिन जन जीवन आज भी पूरी तरह से सामाने नहीं हो पाया है सरकार समझिक दूरी के नियमों की पालना की बात कर रही है रेल और बसों का संचालन तो शुरू है लेकिन लोगडॉन के बाद फिर से शुरू है कामकाच के कारण घर से दूर नौकरी और काम करने वाले भायों का आना मुश्किल माना जा रहा है ऐसे में डाग विभाग हर बार की तरह इस बार ही रक्षा मंदन इस्पेचल राखी लिफाफे की बिक्री को शुरू कर रहा है या लिफाफा पूरी तरह से वाटर प्रूफ होगा रंगीन होने के कारण लिफाफा अन्य लिफाफों से अलग नजर आएगा इस लिफाफे में राखी रख कर इस पीस पोस्ट, रजिस्ट्री या सामाने डाग से देश में कहीं भी भेजा जा सकता है राखी के लिए बुकिंग सुविधा भी इतना ही नहीं पोस्टरल डिपार्टमेंट ने राखी के लिए बुकिंग सेवा भी शुरू की है बहने डाग विभाग के जरिये देश में ही नहीं बलकि विदेशों में भी राखी डिलीवर कर सकेंगी डाग विभाग ये सुनिश्यत करेगा कि रक्षा बंदन से पहले ही राखी डिलीवर हो जाए विभाग ये जानकारी के अनुसार कोरोना संकट के कारण इस बर राखी जल्दी भेजनी होगी ताकि समय पर डिलीवरी की जा सकें राखी सामाने डाग, रजिस्टर पोस्ट और साथ ही स्पीड पोस्ट के जरिये पूरे देश में भेजी जाएगी पोस्ट ऑफिस ने राखी भेजने के लिए कट ऑफ डेट 25 जुलाई रखी है, वहीं राजिस्थान के लिए 28 जुलाई निर्धारित की गई है अलग से होगा बॉक्स, पोस्ट ऑफिस ने राखी के लिए जो योजना बनाई है यह बेहत अलग है, इसके लिए डाग घरोन में अलग से बॉक्स और बैक की सुविधा दी जा रही है, जिसमें राखी वाले लिफापे रखवाए जाएंगे समय पर राखी पहुचाने के लिए नीशनल शंटिंग हब की विशेश व्यवस्था की गई है, इसके लिए एक विशेश ड्राइव भी चलाई जाएगी, यानि 2 अगस्त को रविवार को सुभे 8 बजे से 11 बजे तक राखी डिलीवर होगी कोरोना संकट को देखते हुए डाग घरों में सैनिटाइजेशन की भी विशेश व्यवस्था की गई है, पोस्ट को वितरण करते एक समय सैनिटाइज किया जाएगा, इस बात का विशेश धान रखा जाएगा, कि जिससे संकिरमा ना फैले, इसके साथ ही अपने लिफाफे या अन्य पोस्ट डाग घरों में डालने आ रहे हैं लोकों को कहा जा रहा है कि वह सानेटाइजर का उप्योग करें इस समझ में डायरेक्टर पोस्टल सर्विसेज राजिस्थान परिमंडल के दिनिश शर्मा का कहना है ये सारी विवस्था रक्षाबंदन को देखती हुई की गई है जिससे राखी समय पर पहुंच सके हर साल की तरह इस बार भी वाटरप्रूफ लिफाफे उपलब करवाए जा रहे हैं जिससे राखी सुरक्षित बहने अपने भाईयों तक पहुंचा सके